हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मुबारक और आप देख रहे हैं The Lallantop. 1 जनवरी 2018 को Zero film का पहला टीजर आया था। तब से फिल्म का इंतजार था, यानी 11 महीने 20 दिन का इंतजार। इस इंतजार का क्या सिला मिला, आइए जानते हैं। 2018 में सलमान ने रेस 3 से निराश किया और आमिर ने ठग्स ऑफ हिंदुस्तान से। साल के आखिर में किंग खान कहलाने वाले Shahrukh Zero लेकर आए हैं। साथ में है अनुष्का और कटरीना जैसी इंडस्ट्री की टॉप की हीरोइंस, जीशान और तिग्मांशु धुलिया जैसे टैलेंटेड सह कलाकार और Anand L Rai जैसा तगड़ा डायरेक्टर। बावजूद इसके कुछ खास पल्ले नहीं पड़ता। क्या है जो देखा जा सकता है? Shahrukh Khan, इस आदमी का एनर्जी लेवल किसी दूसरे ही प्लैनेट की चीज़ है बॉस। फर्स्ट हाफ में तो उनसे नजरें ही नहीं हटती। Bauua Singh जो है तो एक बौना आदमी, लेकिन अपनी शारीरिक दुर्बलता की वजह से किसी हीन भावना से ग्रस्त नहीं हुआ है, बल्कि वो उसे सेलिब्रेट करता है। दुनिया मेरे ठेंगे से टाइप रवैया रखता है। एक्ट्रेस बबीता कुमारी के लिए पागल है। वहीं साइंटिस्ट आफिया यूसुफजई को इम्प्रेस करने के लिए लिटरली तारे तोड़कर दिखाता है। फिल्म में जो कुछ अच्छा है सब कुछ फर्स्ट हाफ में ही है, जैसे बेइंतहा खूबसूरती से फिल्माया हुआ गाना mere naam tu, ये इतना शानदार बन पड़ा है कि मन ही नहीं करता खत्म हो। इस गाने में 90s और उसके बाद के कुछ सालों के उस शाहरुख की झलक मिलती है जिसकी फैली हुई बाहों में दुनिया समा जाती थी और गालों के डिम्पल्स में कायनात गर्क हुआ करती थी। इरशाद कामिल ने बढ़िया गीत लिखे हैं। अजय अतुल का म्यूजिक है जो उनका स्टैंडर्ड से काफ़ी कमतर है। एक दो गाने ही उम्दा बन पड़े हैं। फर्स्ट हाफ में Mohd Zeeshan Ayyub भी कमाल का सपोर्टिंग एक्ट निभाते हैं। कुछ एक बेहतरीन पंच लाइन्स आई हैं उनके हिस्से। मेरठ का लहजा वो कामयाबी से पकड़ते हैं। कुल मिलाकर फर्स्ट हाफ बढ़िया कहा जा सकता है। गड़बड़ सेकंड हाफ में है और तगड़ी वाली है, यूं जैसे फर्राटे से उड़ते किसी स्पेसक्राफ्ट की क्रैश लैंडिंग हो जाए। इस हाफ में ऐसा कुछ होता है कि टाइटैनिक से आइसबर्ग टकरा जाता है और जहाज अपनी पूरी खूबसूरती को लिए दिए डूब जाता है। मेरठ की कहानी मुंबई तक तो बर्दाश्त हो जाती है, लेकिन यूएस आते आते आप चीटेड महसूस करने लगते हैं। एक के बाद एक इतने अतार्किक सीन्स घटने लगते हैं कि एक वक्त के बाद आप दिमाग लगाना बंद कर देते हैं। बस चाहते हैं कि जो भी पर्दे पर हो रहा है वो जल्दी से खत्म हो ताकि आप घर जा सके। यूं लगता है एक ही टिकट में आपने दो फिल्में देख ली हो, इंटरवल से पहले कुछ और, इंटरवल के बाद कोई और। किसी प्योर बॉलीवुड एंटरटेनर से आप महान फिल्म होने की उम्मीद तो नहीं कर सकते, लेकिन Zero जितने बड़े प्रोजेक्ट से आप थोड़ी सी तार्किकता की उम्मीद तो करते ही हैं। मैं यहाँ कई सीन्स का उदाहरण देकर अपनी बात समझा सकता हूँ, लेकिन वो सब के सब स्पॉयलर्स में आएंगे, इसलिए खुद जाकर देखिए।
एक्टिंग के फ्रंट पर Shahrukh ही हैं जो सबसे ज़्यादा मार्क्स ले जाते हैं। कैटरीना भी ठीक ठाक है। जीशान शानदार है तो अनुष्का सबसे कमजोर कड़ी। तिग्मांशु पता नहीं कि इस फिल्म में क्यों थे। कुल मिलाकर Zero को ऐसे ही समराइज किया जा सकता है कि इससे बच्चे खुश होंगे और डाई हार्ड Shahrukh फैंस झेल जाएंगे। बाकी आप खुद देखकर तय करिए। कसम से जियरा चकनाचूर। हर शुक्रवार एक नई फिल्म का रिव्यू जानने के लिए आप देखते पढ़ते रहिए The Lallantop. अगर आप फेसबुक पर हैं तो हमारा पेज लाइक कीजिए, अगर आप यूट्यूब पर हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और अब तो हमारा एंड्रॉयड ऐप भी आ चुका है, तो प्ले स्टोर पर जाइए, उसे डाउनलोड कीजिए।